नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि पीरियड्स क्यों अचानक से बंद हो जाते हैं, ये होने के रीजंस वगैरह क्या है कि किसी का मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो काफ़ी रेगुलर था, पर क्या होता है कि अचानक से उनके पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं कि एक महीना हो जाता है, दो महीना, छः महीने हो जाते हैं, एक साल हो जाता है, दो साल हो जाते हैं, फिर भी उनके पीरियड्स नहीं आ रहे हैं। तो वो होने का रीज़न क्या है, किस तरह से हम पता लगा सकते हैं कि ये प्रॉब्लम हुआ क्यों है और कौन सी दवाई यूज़ करने से ये प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो सकती है, या फिर कौन से अलग-अलग ऑप्शंस रहते हैं आपके पास ये प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए। तो उसकी डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर में और जानते हैं कि पीरियड्स अचानक से क्यों बंद हो जाते हैं। तो ऐसे ही समझो कि आपको डिटेल में सीखना है अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मिल जाएगी। तो अब आते हैं टॉपिक पे और समझते हैं ऐसी मेडिकल कंडीशंस की जिसके अंदर पीरियड्स आना जो है वो अचानक से बंद हो जाते हैं। तो इसको हम AMENORRHOEA की कंडीशन कहते हैं कि आपके पीरियड्स या फिर आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल मान लो कि रेगुलर था और हर महीने आपके पीरियड्स जो है वो अच्छे से आ रहे हैं, पर होता यह है कि अचानक से आपके पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं आपकी रिप्रोडक्टिव एज के अंदर। रिप्रोडक्टिव एज मतलब कि ऐसी एज की जिसके अंदर आपके पीरियड्स जो है वो स्टार्ट हुए हैं और अभी मेनोपॉज का टाइम भी काफ़ी ज़्यादा बाकी है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि फर्स्ट जब पीरियड स्टार्ट होते हैं कि उसको हम मीनार्की कहते हैं, कि जो खासकर 11 साल या फिर 12 साल की एज में पीरियड स्टार्ट हो जाते हैं और, अ, मेनोपॉज जो है वो 50 इयर्स की एज के आसपास आते हैं कि फोर्टीज़ या फिर फिफ्टीज़ की एज में मेनोपॉज आता है, मतलब कि नेचुरली पीरियड्स आना जो है वो बंद हो जाते हैं। पर जो मेंस्ट्रुअल पीरियड होता है या फिर मेंस्ट्रुएशन का जो पूरा एक फेज़ होता है कि जो 12 से लेकर 50 साल की एज तक समझो कि ये फेज़ रहता है, तो ये फेज़ के दौरान ही अचानक से आपके पीरियड्स आना बंद हो जाते हैं। तो मान लो कि किसी की एज जो है वो, अ, 26 ईयर की एज है या फिर किसी के 28 ईयर्स की एज है और, अ, 5 या 10 साल तक उसके रेगुलर पीरियड्स आए थे, पर अचानक से उसके पीरियड्स बंद हो गए हैं। तो ये प्रॉब्लम होने के रीजंस वगैरह क्या है, क्यों ये प्रॉब्लम होता है, उसके टाइप्स वगैरह क्या है, तो वो हम आगे समझते हैं। तो उसके मेनली दो टाइप रहते हैं कि एक रहता है प्राइमरी AMENORRHOEA और सेकंड जो रहता है वो है सेकेंडरी। तो प्राइमरी को समझते हैं कि प्राइमरी क्या है। तो प्राइमरी जो है वो ऐसे कुछ रीजन से होता है कि जिसको हम स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम कहते हैं या फिर डेवलपमेंटल प्रॉब्लम कहते हैं या फिर ऐसे बर्थ डिफेक्ट है, जैसे कि किसी के बॉडी के अंदर यूटेरस ही नहीं है तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। फिर, अ, किसी के ओवेरीज जो है वो फेल हो चुके हैं, जिसको हम ओवेरियन फेलियर का प्रॉब्लम कहते हैं, तो वो समझो कि हुआ है तो उसके कारण पीरियड्स आना जो है वो बंद हो जाते हैं। तो ये प्रॉब्लम को हम कहते हैं प्राइमरी AMENORRHOEA की कंडीशन। और ये जो है वो खासकर उसका इलाज जो है वो नहीं हो सकता because, a, uterus ही ना हो तो आपको कभी भी मेंस्ट्रुअल साइकिल स्टार्ट नहीं होता। एज वेल एज समझो कि ओवेरीज फेल हो गई है तो उसके लिए भी बहुत कम ऑप्शंस जो है वो रहते हैं।
पर अब बात आते हैं जो सेकेंडरी प्रॉब्लम है, तो सेकेंडरी प्रॉब्लम के बारे में हम समझते हैं। तो उससे पहले यहाँ पे आप समझ लेते हैं कि जो फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होते हैं तो उसके अलग अलग पार्ट्स होते हैं। जैसे कि यहाँ पे जो आप ये पूरा एक ट्यूब देख रहे हैं कि जिसको हम फेलोपियन ट्यूब कहते हैं, उसके साथ ये ओवरीज वगैरह अटैच होती है। तो मान लो ये ओवरीज फेल हो गई है किसी की, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। या फिर यूटेरस ही उसके अंदर नहीं है, तो ये जो यूटेरस का जो आप देख रहे हैं वो यूटेरस ही नहीं है, तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, जिसको हम प्राइमरी AMENORRHOEA कहते हैं। तो सेकेंडरी AMENORRHOEA में क्या होता है कि कुछ ऐसे रीजंस होते हैं कि मेंस्ट्रुअल साइकिल सीजिंग हो गई, मतलब कि अचानक से मेंस्ट्रुअल साइकिल आपकी बंद हो गई है, और उसके रीज़न कुछ ये हो सकते हैं कि हार्मोनल डिस्टर्बेंस या फिर हार्मोनल इम्बैलेंस हो गए आपके शरीर के अंदर। तो हार्मोनल इम्बैलेंस होने के काफ़ी सारे रीज़न होते हैं, जैसे कि आपकी हाइपोथैलेमस या फिर पिट्यूटरी ग्लैंड जो वो अच्छे से काम नहीं करे, तो उनके द्वारा जो ये हार्मोन्स रिलीज होते हैं वो हार्मोन अच्छे से रिलीज नहीं हो पाते और उसके कारण बॉडी के अंदर हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाता है। फिर यहाँ पे जो डायग्राम में देख रहे हैं कि जो हमारा ब्रेन के अंदर ये जो पिट्यूटरी ग्लैंड है ये पूरी प्रोसेस को जो है वो कंट्रोल करती है और हाइपोथैलेमस भी उसके अंदर इन्वॉल्व होता है, पर वो अच्छे से काम ना करे तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। तो उसमें ये खासकर कहा जाता है कि आपके मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है या फिर आपके जो मेंसेस है तीन महीने या फिर उससे ज़्यादा महीनों से बंद है, तो ऐसे मेडिकल कंडीशंस को हम सेकेंडरी AMENORRHOEA जो है वो कहते हैं। तो उसके कुछ रीजंस होते हैं। तो पहला एक रीज़न है कि नेचुरल AMENORRHOEA के जो रीजंस की जो प्रेगनेंसी फेज के दौरान होता है, ब्रेस्ट फीडिंग फेज के दौरान होता है और मेनोपॉज फेज के दौरान ये होता है। तो जो आपका प्रेगनेंसी का फेज होता है या फिर ब्रेस्ट फीडिंग का जो फेज होता है उस दौरान आपके पीरियड्स जो है वो बंद हो जाते हैं। पर जैसे ही समझो कि आपका प्रेगनेंसी या फिर लैक्टेशन पीरियड आपका पूरा खत्म हो जाता है तो फिर से आपका मेंस्ट्रुअल साइकिल जो है वो रेगुलर होता है और आपको हर महीने पीरियड्स जो है वो आने लगते हैं। बट जो मेनोपॉज फेज होता है उसमें ये होता है कि वो फेज के बाद आपके पीरियड्स नेचुरली जो है वो बंद हो जाते हैं। तो ये एक रीज़न है AMENORRHOEA के मतलब कि पीरियड्स बंद हो जाने के। फिर अब बात करते हैं प्रॉपर एक रिप्रोडक्टिव एज के बारे में बात करते हैं। तो उसके कुछ रीजंस ये है कि आपने लंबे समय तक ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स यूज़ किए हैं तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है कि अगर कोई काफ़ी लंबे समय तक ये गर्भ निरोधक गोलियां यूज़ करता है तो वो बंद करने के बाद भी ये प्रॉब्लम जो है वो उनको हो सकती है। दूसरा रीज़न हो सकता है कि जो कॉन्ट्रासेप्शन के लिए आपने इंट्रा यूटेराइन डिवाइसेस यूज़ किए, जैसे कि आप यहाँ पे कॉपर टी देख रहे हैं तो वो यूज़ की है, तो उसके कारण भी कुछ लोगों को ये प्रॉब्लम हो सकता है कि अचानक से पीरियड्स उनके बंद हो जाए। और एक रीज़न देखें तो कुछ दवाइयों के साइड इफेक्ट्स के कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, जैसे कि एंटी साइकोटिक्स दवाइयाँ हैं, कैंसर की कीमोथेरापी आपने ली है, एंटी डिप्रेसेंट मतलब कि कोई डिप्रेशन का पेशेंट है और एंटी डिप्रेसेंट उसने लंबे समय तक खाई है तो उसके साइड इफेक्ट के तौर पे हो सकता है, या फिर ब्लड प्रेशर के ड्रग्स आप ले रहे हैं, एलर्जी के मेडिकेशंस लेते हैं, तो उनके लंबे समय तक यूज़ करने से भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। फिर कुछ रीजंस ये है कि एनोरेक्सिया की जो कंडीशन है कि जिसको हम बुलिमिया कहते हैं, तो उसमें प्रॉब्लम ये होता है कि अचानक से आपका वेट जो है वो आ, कम होता है या फिर आप काफ़ी ज़्यादा दुबले पतले हो गए, अंडर वेट हो गए, जिसको हम कहते हैं सीवियर थिननेस की कंडीशन, तो ऐसे कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। या फिर उससे रिवर्स हम सोचे कि किसको बहुत ज़्यादा ओबिसिटी का प्रॉब्लम है तो भी ये जो है वो हो सकता है। फिर आप बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करते हैं, एक्सेसिव एक्सरसाइज करने से भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर दूसरे कुछ रीजंस देखें तो आपकी लाइफ के अंदर बहुत ज़्यादा जो है वो स्ट्रेस है, एक्सेसिव स्ट्रेस की जो कंडीशन हम कहते हैं, तो स्ट्रेस के कारण क्या होता है कि आपके ब्रेन के ऊपर असर पड़ता है और ब्रेन से जो हार्मोन्स रिलीज होते हैं स्पेशली वो हार्मोन्स के ऊपर असर होती है, हार्मोनल इम्बैलेंस होता है और उसके कारण ये प्रॉब्लम आपको हो सकती है। तो मेन रीज़न ये यहाँ पे ये बनता है कि हार्मोनल इम्बैलेंस हो जाना स्ट्रेस वगैरह के कारण या फिर दूसरे जो रीजंस जो हमने डिस्कस किए। फिर जब किसी का प्री मैच्योर ओवेरियन फेलियर हो जाता है, मतलब कि मान लो कि किसी की एज जो है वो ट्वेंटी सिक्स ईयर की एज है, तो वो एज में ही अचानक से उनके ओवेरीज जो है वो फेल हो जाते हैं कि जब आप प्रॉपर डायग्नोसिस कराते हैं और पता चलता है कि ओवेरीज जो है वो फेल हो गई है, तो ऐसे कंडीशन में भी क्या होता है कि आपके पीरियड्स आना जो है वो फिर बंद हो जाते हैं। फिर पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम का जो प्रॉब्लम है कि जो पॉलीसिस्टिक ओवेरी हम कहते हैं कि आपके ओवेरीज के अंदर इस तरह से सिस्ट बनी हुई है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकती है। फिर थायराइड का आपको प्रॉब्लम है कि आपके बॉडी के अंदर थायराइड हार्मोन्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में रिलीज़ हो रहे हैं या फिर बहुत कम अमाउंट में रिलीज़ हो रहे हैं, कि जब कम अमाउंट में रिलीज़ होते हैं कि जिसको हम हाइपर हाइपोथायरॉयडिज्म कहते हैं और ज़्यादा अमाउंट में रिलीज़ होते हैं उसको हम हाइपरथायरॉयडिज्म कहते हैं। तो दोनों में से कोई भी प्रॉब्लम हो कि जिसको थायराइड ग्लैंड रिलेटेड जो प्रॉब्लम कहते हैं, तो उसके कारण भी पीरियड्स आना बंद हो सकते हैं। फिर जो पिट्यूटरी ग्लैंड है वहाँ पे समझो कि आपको ट्यूमर हुआ है, बिनाइन टाइप का कोई ट्यूमर हुआ है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। फिर दूसरे कुछ रीज़न देखें तो प्री मैच्योर मेनोपॉज की कंडीशन आपके बॉडी के अंदर प्रोड्यूस हुई है कि जो हमने आगे जो अलग अलग रीजंस डिस्कस किए और वो रीजंस काफ़ी लंबे समय तक रहते हैं आपकी लाइफ के अंदर और उसका अच्छे से आपको ट्रीटमेंट नहीं मिलता, तो प्री मैच्योर मेनोपॉज की कंडीशन प्रोड्यूस हो जाती है और आपके पीरियड्स जो है वो बंद हो जाते हैं। तो अब बात करते हैं दूसरे एक रीज़न की, जो यूटेराइन स्कैरिंग की जो हम कंडीशन कहते हैं कि जिसको एशरमैन सिंड्रोम भी कहा जाता है कि जो यूटेरस की जो अंदर की जो लाइनिंग्स होती है वहाँ पे स्कैरिंग होने लगती है, वो लाइनिंग्स डैमेज होने लगती है, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम जो है वो आपको हो सकता है। अब जानते हैं उसके सिम्टम्स के बारे में। तो पहला सिम्टम ये है कि पीरियड्स आना ही बंद हो जाना। फिर कई बार निपल में से जो है वो मिल्की डिस्चार्ज आने लगता है, वजाइनल ड्राइनेस जैसा आप फील करते हैं, रात को पसीना ज़्यादा आता है, हेयर लॉस की कंडीशन प्रोड्यूस होती है कि आपके बाल काफ़ी ज़्यादा गिरते हैं, पेल्विक एरिया में आपको पेन होता है। तो यहाँ पे कुछ और रीजंस भी देख सकते हैं कि हेयर लॉस का एक रीज़न सिर दर्द रहता है, विजन चेंज हो सकती है, एक्ने का प्रॉब्लम हो सकता है कि आपके फेस के ऊपर पिंपल्स बनने लगते हैं, पेल्विक पेन होता है, और ये मैंने बताया कि आपके चेहरे पे एक्सेसिव फेशियल हेयर जो है वो देखने को मिलते हैं। तो ये हो गए उसके साइन एंड सिम्टम्स। अब बात करते हैं कि इसका पता कैसे चले, कि रीज़न कैसे हम पता लगे कि कौन से रीज़न से ये प्रॉब्लम हुआ है। तो प्रॉपर जो है वो डायग्नोसिस के लिए अल्ट्रासाउंड स्कैन किया जाता है। तो यूटेरस का आप अल्ट्रासाउंड स्कैन कराते हैं, ओवेरिस के एरिया का कराते हैं, या फिर पूरे लोअर एब्डोमेन का अच्छे से जब आप अल्ट्रासाउंड स्कैन कराते हैं तो उससे एक रीज़न पता चलता है कि प्रॉब्लम कहाँ पे है, यूटेरस में है, ओवेरिज में है, या फिर फेलोपियन ट्यूब के अंदर ये प्रॉब्लम है। सेकंड, हार्मोनल ऐसे किया जाता है कि अगर आपके पीरियड अचानक से बंद हो जाते हैं तो आपको अच्छे से गायनेकोलॉजिस्ट को पहले से आपको कंसल्ट करना चाहिए और वो आपको सलाह देते हैं कि आप हार्मोनल ऐसे करा लो। तो हार्मोनल ऐसे में क्या होता है कि जो अलग अलग हार्मोन्स है, जैसे कि एफ एस एच हार्मोन है कि जिसको फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन कहते हैं, एल एच की जो ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, टी एस एच की जो थायराइड स्टिमुलेटिंग हार्मोन है, प्रोलैक्टिन है और एस्ट्रोजन जैसे हार्मोन्स की जो लेवल है वो आपके बॉडी के अंदर चेक किया जाता है कि उससे पता चलता है कि आपका हार्मोनल इम्बैलेंस कितना हुआ है और उसके अकॉर्डिंग टू आपकी ट्रीटमेंट जो है वो हो सकती है। फिर कुछ केसेस में सिटी स्कैन और एमआरआई भी किया जाता है जिससे पता चलता है कि आपके ब्रेन के अंदर आई जो ग्लैंड्स है, कि पिट्यूटरी ग्लैंड है, हाइपोथैलेमस है, वो अच्छे से काम कर रहा है या नहीं और वो प्रॉपर हार्मोन्स रिलीज कर रहा है या नहीं। फिर डायग्नोसिस के लिए दूसरे टेस्ट हम देखें तो प्रोलैक्टिन टेस्ट है, हार्मोनल ऐसे जैसे मैंने बताया आपको ब्लड टेस्ट, हिस्टेरोस्कोपी भी की जाती है उसके अंदर, अल्ट्रासाउंड स्कैन आ गया, ओवेरी फंक्शन टेस्ट की जाती है, फिर थायराइड फंक्शन टेस्ट किया जाता है, pregnancy test, male hormone test, CT scan, MRI और एक्सरे वगैरह के अलग अलग ऑप्शंस रहते हैं कि रीज़न पता लगाने के कौन से रीज़न से ये प्रॉब्लम हो रहा है। कि जैसे हमने आगे बहुत सारे रीजंस डिस्कस किए, कोजेज डिस्कस किए, तो उसमें से कौन से रीज़न से आपको ये प्रॉब्लम हो रहा है तो ये डायग्नोसिस से जो है वो पता चलता है। अब बात करते हैं ट्रीटमेंट की। तो ट्रीटमेंट किस तरह से होती है? तो ट्रीटमेंट जो वो यहाँ पे रीज़न बेस्ड होती है कि कौन से रीज़न से आपको ये प्रॉब्लम हो रही है, तो वो रीजंस के अकॉर्डिंग टू मेडिसिन जो है वो पेशेंट को दी जाती है। तो जैसे कॉन्ट्रासेप्टिव पिल का एक ऑप्शन रहता है, हार्मोनल थेरापी का ऑप्शन रहता है, हिस्टेरेक्टोमी का एक ऑप्शन रहता है, थायराइड की ट्रीटमेंट दी जाती है, और फिर मेड्रोक्सी प्रोजेस्ट्रॉन करके मेडिसिन आती है वो दी जाती है, या फिर ये सभी से ठीक नहीं हो रहा तो फिर लास्ट में सर्जरी के आपके पास ऑप्शंस रहते हैं।
तो यहाँ पे आप देखो एक मेडिकेशन हम देख रहे हैं कि ब्रोमोक्रिप्टिन करके यहाँ पे मेडिकेशन है। तो ब्रोमोक्रिप्टिन क्या है, तो एक डोपामाइन एगोनिस्ट मेडिकेशन है। तो कई बार क्या होता है कि AMENORRHOEA होने का रीज़न ये है कि आपके शरीर के अंदर प्रोलैक्टिन की मात्रा काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई है और प्रोलैक्टिन काफ़ी ज़्यादा बढ़ने के कारण आपके पीरियड्स जो है वो बंद हो गए हैं। तो ऐसी कंडीशन में हाई प्रोलैक्टिन को कम करने के लिए और ये जो मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है कि आपके गायनेकोलॉजिस्ट जो है वो आपको ये दवाई प्रिस्क्राइब कर दें कि जिससे प्रोलैक्टिन का लेवल कम होने लगता है और जैसे ही प्रोलैक्टिन नॉर्मल रेंज में आ जाता है तो वापस आपके पीरियड्स जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। उसमें एक और ऑप्शन रहता है डोपामाइन रिसेप्टर एगोनिस्ट का, कि dopamine D two receptor agonist drug की जिसको कैबरगोलिन हम कहते हैं, तो वो भी सेम हाई प्रोलैक्टिन के केसेस में जो है वो यूज़ की जाती है। फिर अगर किसी का रीज़न है पीसीओडी या फिर पीसीओएस के, जिसको हम पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम कहते हैं, तो ऐसे केसेस में मेटफॉर्मिन जो है वो पेशेंट को प्रिस्क्राइब की जाती है। तो यहाँ पे आप उसका एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन देख रहे हैं ग्लाइकोमेट की जो एसआर टैबलेट है, सस्टेन रिलीज टैबलेट 500 मिलीग्राम के अंदर, तो ये जो है वो आपके गायनोकोलॉजिस्ट प्रिस्क्राइब करते हैं कि जब भी आपका पीरियड्स आना बंद हो जाता है और उसका रीज़न है पॉलीसिस्टिक ओवेरियन सिंड्रोम। फिर दूसरा ऑप्शन है हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरेपी का, जिसको हम शॉर्ट में कई बार एचआरटी कहते हैं। तो उसमें आपका हार्मोनल ऐसे किया जाता है और चेक किया जाता है कि कौन से हार्मोन का इम्बैलेंस है, तो उसके अकॉर्डिंग टू ये दवाई जो है वो दी जाती है। तो यहाँ पे ये जो मेडिकेशन है वो है प्रोजेस्टेरोन के नेचुरल सॉफ्ट जिलेटिन कैप्सूल है कि जो वजाइनल रूट से भी लिए जाते हैं, रेक्टल रूट से भी लिए जाते हैं, या फिर आप उसको ओरली भी यूज़ कर सकते हैं कि जो एक हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरापी आपको दी जाती है उसके तौर पे यूज़ किया जाता है। फिर उसमें दूसरा ऑप्शन बनता है एस्ट्राडियोल का ऑप्शन बनता है। तो ये दो मिलीग्राम के टैबलेट्स आप उसके दे सक देख सकते हैं कि जो एबोट का एक फॉर्मुलेशन है एस्ट्राबेट टू करके ये प्रोडक्ट आप देख सकते हैं। तो ये भी एच आर टी में यूज़ होता है हार्मोन रिप्लेसमेंट थेरापी के अंदर। फिर तीसरा ऑप्शन बनता है यहाँ पे एक हार्मोनल इम्बैलेंस के अंदर ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव्स का, कि यहाँ पे आप एक प्रोडक्ट देख सकते हैं जिसके अंदर लेवन और गैस्ट्रेल प्रेजेंट है, साथ ही साथ इथिनाइल एस्ट्राडियोल उसके अंदर प्रेजेंट है। तो प्रोजेस्टिन और एस्ट्रोजन जो हार्मोन कहते हैं उसका समझो कि इम्बैलेंस है किसी के अंदर, तो उसको प्रॉपर ठीक करने के लिए भी ये मेडिकेशन जो है वो दी जाती है। फिर अब बात करते हैं एक और ऑप्शन की कि जो ओरल मेडिकेशन है कि जो पाँच से लेकर दस मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में होता है और ये दस दिन के लिए खासकर पेशेंट को जो है वो प्रिस्क्राइब की जाती है। तो उसका नाम है मेड्रोक्सी प्रोजेस्टेरोन एसीटेट। तो ये क्या करती है कि विड्रॉवल ब्लीडिंग, मतलब कि ये मेडिकेशन लेने से आपके ब्लीडिंग जो है वो स्टार्ट हो जाती है और उसके बाद दूसरे मेडिकेशन जो है वो प्रिस्क्राइब किए जा सकते हैं। अगर कोई पेशेंट टैबलेट नहीं ले पाता तो उसके लिए इंजेक्शन का भी ऑप्शन रहता है सेम मेडिसिन का, कि प्री फिल सीरिंज यहाँ पे अवेलेबल होती है कि जो मेडिकल सुपरविजन में आपको जो है वो खासकर इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन के तौर पे ये जो है वो इंजेक्शन लगाया जाता है।
फिर उसी के सिमिलर दूसरा मेडिकेशन है प्रोजेस्टेरोन का कि स्पेशली प्रोजेस्टेरोन सिमिलर ड्रग है कि जिसको नॉरएथिस्टेरोन हम कहते हैं कि जो पाँच मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में अवेलेबल होती है और इसका एक फेमस ब्रांड है प्राइमोलुट एन करके। तो ये मेडिकेशंस भी प्रिस्क्राइब की जाती है कि अचानक से समझो कि आपके पीरियड्स बंद हो जाते हैं तो फिर से पीरियड्स को स्टार्ट करने के लिए ये दवाई भी प्रिस्क्राइब की जा सकती है। फिर अब बात करते हैं कुछ होम्योपैथिक दवाइयों की कि वो भी काफ़ी असरदारक रहती है और आपको हार्मोनल इम्बैलेंस ठीक करने में एज वेल एज आपके पीरियड्स फिर से स्टार्ट करने में मदद करती है। जैसे कि आप एक AMENORRHOEA ड्रॉप्स हम देख सकते हैं एल वन वन सेवन करके ये जो प्रोडक्ट है होम्योपैथिक कि जो आप मेडिकल सुपरविजन के अंदर प्रॉपर यूज़ करते हैं आपके गायनेकोलॉजिस्ट के एडवाइस के अकॉर्डिंग टू, तो वो भी यूज़ की जा सकती है। या फिर यहाँ पे एक एस बी एल का एक प्रोडक्ट हम देख सकते हैं, तो ये डाइल्यूशन की जिसका नाम है पाइनस करके जो मेडिकेशन आती है, तो ये एक होम्योपैथिक मेडिसिन है कि जिसके ड्रॉप्स खासकर यूज़ किए जाते हैं। फिर क्या सभी से समझो कि ठीक नहीं हो रहा तो आखिरी ऑप्शंस रहता है सर्जरी का, कि इसके लिए आपको ज़रूर से गायनेकोलॉजिस्ट को कंसल्ट करना चाहिए कि आपके सभी तरह से आपने ऑप्शंस यूज़ कर लिए, कि आपने दवाई भी यूज़ की, होम्योपैथिक भी यूज़ की, होम रेमेडीज़ भी आप कर रहे हैं, फिर भी ये प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रहा, तो आपको गायनेकोलॉजिस्ट को ज़रूर से कंसल्ट करना चाहिए और फिर सर्जरी का एक ऑप्शन जो आपके पास रहता है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ऐसे समझो कि आपको डिटेल में सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, बीमारियों के बारे में, तो आप मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी मोबाइल एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। So good luck and all the best.